एक सर्वे के नुसार देश की जितनी आबादी है उससे दोगुना खाना डेली बनता है देश में लेकिन फिर भी लोग देश में भूख से मर रहे हैं बच्चे को पोशन के शिकार हैं Agriculture Ministry की हिसाब से 50,000 करोड का खाना देश में हर साल घटर में बहाया जाता है ध्यान से सुनिये हम उसी देश की बात कर रहे हैं जहां अन को भगवान माना जाता है जहां खाने के दाने को फिकना अराम माना जाता है एक organization जिसका नाम भूक है उसके सर्वे के मताबिक 20 करोड भारती रोजाना बिना भोजन के सोतें 70 लाग बच्चे कुपोशन और भुकमरी से हर साल मर जातें देश की 45 प्रतिशाद जमीन जो बंजर होने लगी है जहां water level down हो गया है उसका कारण है कि उन जमीनों से जंगल काट दिये गए ताकि खेती की जा सके और लोगों का पेट भर सके लेकिन इस भारी कीमत पर हम जो अनाज उप जाते हैं उसे खाते नहीं फेक देते हैं सोचिए कितना नुकसान हो रहा है आपके खाने को वेस्ट करने की आदत से तीन सो मिलियन लीटर तेल हम रोज जलाते हैं उस खाने को पकाने के लिए जो नालियों में बहा दिया जाता है अगर इंसान है तो प्लीज राशन का समान उतना ही खरीदें जितनी जरूरत हो ओफर्स के चक्कर में ज्यादा कभी न लें क्योंकि वो कूड़े दान में ही जाएगा 20 प्रतिशत समान हम भारती जो खाने के लिए खरीदे हैं वो फेक देते हैं स्टेटिस्टिक्स को ध्यान में रखें दिमाग में रखें बाजार से सबजीया लेकर आते वक्त ध्यान देगी घर में कितनी इस्तमाल होगी और कितनी वेस्ट होगी अगर आफिस में काम करते हैं या किसी भी जॉब में है जाग केंटेन की सुईधाएं उपलब्ध हैं या कोई होटल आपके पहचान का है जाग खाना रात में बज जाता है तो मैनेज कीजी उनके साथ मिलकर कॉंटेट कीजी अपने आसपास केंजी उसको वो हल्प करेंगे ये खाना जरूरत मंदों तक पहुचाने के लिए शादी पार्टियों में भी चीज की जा सकती है और इन सबसे बड़ी बात आप सभी युवाओं से देश के यूथ से विनती है कि जब कभी बाहर आउटिंग के वक्त या खूमते फिरते कुछ खाने का मन करें तो प्लीज घर में फोन जरूर लगाईए मा को जरूर बोलें कि आज मेरे लिए मत बनाना माँ नहीं तो खाने के प्रिज्वावत मेरे देश में जहां अन्य का अपमान होता है उहां लक्षमी नहीं आती जिस घर में खाने की बेज़जटी होती है वहां अब बरकत नहीं होती तो इतना ही कहेंगे उतना ही ले थाली में कि व्यर्थ न जाये नाली में भोजन खाने के लिए है फेकने के लिए नहीं जहांकि चीज है न वहीं रखनी चाहिए और ये वीडियो शेयर करने के लिए देखकर भाग जाने के लिए नहीं तोकि आप तो भाग जाएंगे पर आपकी अंतरात्मा कचोटती रही आपको